हलो दोस्तों टमेस मंग सिंग चंदें आपकी समग्च एक और फिर से वर्ट्रिले के प्रस्चत हुआ हैं जो कि लड़कियों गुरूपर होता हुआ अत्याचार के उपर हैं तो कि प्रगर के इसे ध्यान प्रिभक्स दें बेटी कहो बहन कहो या कहो मा इनका दरजा हर एक प्रूस्त के जीवन में आला होता है हर एक मनुस्त के जीवन का पहला सब्द होता है मा हर एक उसके जीवन में पहली गुरु होती है उसकी माँ हर एक उसके जीवन का पहला दोस्थ होती है उसकी बहन जो कभी उसके साथ रड़ती है तो कभी उसके उसके लिए लड़ती है हर एक सही करद का समझ करवाती है उसकी बहन हर एक घर में लक्ष्मी होती है बेटी, जिसके आने से हर एक घर चंदव ज़सा आला बन जाता है लेकिन पता नहीं आज कल के दुनिया को हुआ क्या है बेटी को पैरा करना चाहते ही नहीं लेकिन पता नहीं आज कल के दुनिया को हुआ क्या है बेटी बोज मानते हैं और पैरा करना चाहते ही नहीं अनपर तो छोड़ो पढ़े लिखे पुरुष भी अक्सर ऐसा करने से डरते नहीं है पुरुष्ट छोड़ो कुछ इस्तिरियां भी ऐसा करने से डरती नहीं है इसका एक मुख्य कारण है दहेजबर्था जब तक चलता रहेगा दहेजबर्था तब तक बीटियों को बोज ही माना जाए और उसे पैदा करने से अभिवाबक डरेंगे इस जग में बरता वद्षकर्म भी मुख्य कारण है बालतकार अमल हमला या फिर छेर छाट की खबरे तो अकसर हम अपने आज़गे आज़ पास या फिर टीवी पर या फिर अखबारों में तो सुनते ही रहते हैं गाओं तो छड़ो सहर में भी ऐसे दुज़कर्म होते ही रहते हैं ऐसा करने वाले अकसर छूट जाते हैं इसलिए ऐसा करने वालों का हिम्मत बढ़ जाता है और यह दूसकर्म चलता ही जाता है, मुझे यह नहीं पता चलता, कि ऐसा करने वालों को अपनी माता और अपने बहन का ख्याल भी नहीं आता है, इसे बंद करने के लिए कि अपने बहन को ख्याल भी नहीं आता है, इसे बंद करने के लिए किसी एक को नहीं, पुरे समाज को खड़ा होना होगा, जिस दिन पुरितों के माता पिताब बोलो, या विवावक इसके खिलाप आवाज इखाएंगे और कदम बढ़ाएंगे, तब जाकर स्वासो धारक खुद वखुद उनके कदम से कदम मिलाएंगे, जिस दिन अवावक जिस दिन पुरितों के अवावक इसके खिलाप आज अपना कदम बढ़ाएंगे, उस दिन समाज सुधारक कदम से कदम मिलाएंगे, धन्यवाद, और प्लीज लाइक और स्टेर माई वीडियो, और स्ट्पैब और माई चैनल, शुपम सी जन्नेल, और कम मिलते हैं, नेक्स्ट वीडियो अगर साथ, ओएक बाई बाई भाई ठाड़ा